दोस्तों नमस्कार, Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो केवीएस का 2018 का पेपर है। केवीएस 2018 का प्रिंसिपल का पेपर आज हम सोल्व करने वाले हैं। और प्रिंसिपल के पेपर में जो 50 क्वेश्चन आते हैं आपके एडमिन एंड फाइनेंस के, एडमिन एंड फाइनेंस वाले जो क्वेश्चन आते हैं उन सबको हम डिस्कस करेंगे। पार्ट फोर है ये, एडमिन एंड फाइनेंस का है। केवीएस के 2018 वाले पेपर में प्रिंसिपल का ये पेपर हम डिस्कस करेंगे। हालांकि बाकी सेक्शन भी हमने डिस्कस किए हैं, लेकिन ये आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो इसलिए क्योंकि चाहे केवीएस हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे एनवीएस हो, चाहे ईएमआरएस हो, या फिर अलग-अलग जगह जहां भी प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल का पेपर आता है, बच्चों की एडमिन और फाइनेंस को लेकर के बड़ी समस्या रहती है। दूसरी चीज़, हम ऑल ओवर इंडिया में स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाते हैं। Eight double four seven four one zero one zero eight इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। चाहे आपका केवीएस का एग्जाम हो, चाहे दिल्ली के अंदर प्रिंसिपल में यूपीएससी का एग्जाम हो, चाहे आपका नवोदय विद्यालय का हो, चाहे आपका ईएमआरएस का हो, या अलग-अलग लेवल के ऊपर principal, vice principal, PGT, TGT या पीआरटी, जिस भी लेवल का एग्जाम हो, ऑल ओवर इंडिया में हमारा स्टडी मटेरियल पहुंचाया जाता है। कोरियर और स्पीड पोस्ट के माध्यम से पूरे भारत में हम लोग सर्विस देते हैं। आप जहां भी चाहे इसको कोरियर से मंगवा सकते हैं। कई सारी बुकलेट का, लगभग नौ दस बुकलेट का पूरा सेट होता है और उसके अंदर हर सेक्शन आपका कवर किया जाता है। तो इसको आप लोग मंगवा सकते हैं और आने वाले एग्जाम के लिए अपने आप को तैयार कर सकते हैं। चलो, ये तो थी आप लोगों के लिए जरूरी सूचना। अब हम, क्योंकि सारे के सारे प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के जो स्टूडेंट होते हैं वो सारे सीनियर साथी होते हैं, उन लोगों को तैयारी उनकी ऑलरेडी होती है, स्टडी उनकी हो चुकी होती है, डिपार्टमेंट में वो ज़्यादातर बच्चे इन्हीं में काम कर रहे होते हैं, बट उनको थोड़ी सी गाइडेंस और थोड़ा सा अगर मदद मिल जाती है तो सिलेक्शन वो लोग ले जाते हैं। और ऐसा हमने 2018 वाले बैच में केवीएस वाले में प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल जब हमारे सेलेक्ट हुए, हालांकि उससे पहले भी हर बार कोई ना कोई होता था, लेकिन अच्छे लेवल पर जब बच्चे गए तो उसके बाद कॉन्फिडेंस बच्चों के लिए और ज़्यादा हुआ। तो आइए देख लेते हैं एक बार इस सेक्शन में कौन से कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। इस तरफ इंग्लिश का सेक्शन है, इस तरफ हिंदी का है। तो एक एक क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा देखकर बता रहा हूं आपको, फिर आप आंसर तक पहुंचेंगे। क्वेश्चन नंबर 101 यानी एडमिन फाइनेंस का पहला question, at which rate travelling allowance is admissible to a kidney donor who himself is a government servant. गुर्दा दानकर्ता जो स्वयं एक सरकारी कर्मचारी है, किस दर पर यात्रा भत्ते का वो हकदार होगा, ये आपको बताना है। अब देखिए, दानकर्ता सरकारी कर्मचारी को अनुप्रयोज्य यात्रा भत्ता, दान देने वाले सरकारी कर्मचारी को अनुप्रयोज्य यात्रा भत्ता, या फिर ए और दो में से उच्चतर यानी हायर, या फिर ए और दो में से लोअर, क्या मिलेगा ये आपको देखना है। TA at the rates applicable to the owner government servant, ये आपका आंसर रहेगा फर्स्ट वाला, यानी दानकर्ता सरकारी कर्मचारी को अनुप्रोज्य यात्रा भत्ता, TA at the rate applicable to the donor government servant. Question number दूसरा, आप लोगों की अलग राय हो सकती है भाई, क्योंकि बहुत सारे इंटेलिजेंट और ओवर इंटेलिजेंट भी मिल जाएंगे, लेकिन आप लोगों की अलग राय हो सकती है, लेकिन हम इनको इस तरीके से सोल्व करेंगे कि कोई दिक्कत ना रहे। Question number 102, if an assessee dependent is suffering from serious disability an amount of, यदि किसी करदाता का आश्रित गंभीर अपंगता से ग्रसित है तो निम्न में से वित्त अधिनियम 2018 के अंतर्गत कितनी रकम उसकी कराधीन आय से घटाई जा सकती है? Is deductible from the taxable income as per finance act 2080, 2018, 50,000, 75,000, 7.5 of taxable income या 1,25,000। तो ऐसी स्थिति में जो आपका आंसर होगा वो रहेगा 1,25,000, एक लाख पच्चीस हजार रुपए। क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड, तीसरा question, on which of the following leaves a government servant can not take voluntary retirement. इनमें से कौन सी छुट्टी पर होते हुए सरकारी कर्मचारी जो वीआरएस है, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति जो होती है, जिसको वॉलंटरी रिटायरमेंट बोलते हैं, वीआरएस बोलते हैं, वो नहीं ले सकता। किस प्रकार की छुट्टी पर होते हुए जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है वो वीआरएस नहीं ले सकता? कौन सी छुट्टी पर होते हुए? कैजुअल लीव पर, आकस्मिक अवकाश पर ले सकता है भाई, ईएल के ऊपर ले सकता है, अर्जित अवकाश पर, एसपीएल पर भी ले सकता है। तो जो कम्यूटेड लीव होती है, जो सीएल होती है, जिसको आप लोग परिवर्तित अवकाश बोलते हो, कम्यूटेड लीव को, इसके ऊपर जो होते हुए है वो वीआरएस नहीं ले सकता। परिवर्तित अवकाश या कम्यूटेड लीव के ऊपर होते हुए वीआरएस एक सरकारी कर्मचारी नहीं ले सकता है। Question number 104, which of the following is not correct with regard to the complaints committee for prohibited of sexual harassment of working women? कामकाजी महिलाओं के लिए यौन उत्पीड़न का, यौन उत्पीड़न का निषेध से संबंधित शिकायत समिति के बारे में क्या सही नहीं है? सही क्या है क्या नहीं है वो आपको बताना है। जो सही है वो बाकी तीनों के तीनों ऑप्शन ऑटोमेटिकली आपके बच जाने वाले हैं। देखिए, it should make a monthly report to the government department concerned of the complaints and action take on it. यह समिति संबंधित सरकारी विभाग को शिकायतों और उन पर की गई कार्रवाई पर मासिक रिपोर्ट भेजेगी। यह सही नहीं है।
इसकी अध्यक्ष एक महिला हो। It should be headed by a woman, बिल्कुल, क्योंकि मामला ही ऐसा है तभी न्याय हो पाएगा। Not less than half of its member should be women, कम से कम आधे सदस्य महिला होने चाहिए, बिल्कुल ठीक है। It should involve a third party e g NGO etc is familiar with the issue of sexual harassment. इसमें ऐसा तृतीय पक्ष जैसे कि असरकारी संस्था, एनजीओ वगैरह हो जो यौन उत्पीड़न के विषय में जानकारी रखता हो। महिला अध्यक्ष होनी चाहिए, कम से कम आधे सदस्य महिला होने चाहिए और ऐसा एनजीओ वगैरह इसमें शामिल हो जो इस बात की जानकारी रखता हो। ये सारे के सारे तीनों के तीनों पॉइंट सही हैं और ये वाला गलत था, तो यहाँ आपका गलत पूछा गया, इसने ठीक नहीं पूछा गया, तो ए आपका आंसर होगा, ये आपका आंसर रहेगा ए। क्वेश्चन नंबर आपका 105, how much advance of approved CGHS package rates in is admissible to government servant under CSMA rules and CGHS rules for all indoor treatment subject to prescribed conditions. सरकारी कर्मचारी को केंद्रीय सेवा यानी चिकित्सा परिचर्चा नियमों एवं केंद्र सरकार स्वास्थ्य यो-, यो-, सेवा योजना के अंतर्गत सभी भर्ती उपचार हेतु अनुमोदित संपुद, संपुट दर का कितना अग्रिम स्वीकार्य होता है? 100%, 75%, 50% या 90%? 90% जो है आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 105। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा कई सारी पीडीएफ है, ADMINISTRATION FINANCE की, सिविल एंड एकेडमी की, एजुकेशन साइकोलॉजी की, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी की, बहुत सारी पीडीएफ भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, पीडीएफ भी आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और मटेरियल तो ऑल ओवर इंडिया में आपको हम भेज ही रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 106, which of the following has been excluded from the definition of goods and service? वस्तु एवं सेवा कर की परिभाषा से निम्नलिखित में से क्या अपवर्जित है? Telephone service, supply of electricity, transportation facility या सेल ऑफ लैंड। वस्तु एवं सेवा कर की परिभाषा में निम्नलिखित में से क्या अपवर्जित है? Which of the following has been excluded from the definition of GST, good and service tax. अब देखो इसमें ऑप्शंस क्या हो सकता है? टेलीफोन सर्विस नहीं रहेगा, सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगा, ट्रांसपोर्टेशन में ये भी नहीं होगा, तो सेल ऑफ लैंड जो है, भूमि विक्रय जो है, ये आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 107, the combined total period of medical attendance by authorised medical attendant specialist should be all jointly be limited to 3 days, 30 days, 10 days, 5 days. प्राधिकृत चिकित्सक विशेषज्ञ द्वारा चिकित्सा की संयुक्त समयावधि निम्न में से कितनी सीमाबद्ध की गई है, कितने को लिमिट किया गया है, लिमिटेड किया गया है? तो आंसर आ जाएगा आपका 10 डेज यानी 10 दिन के लिए। क्वेश्चन नंबर आपका 108। मैं हिंदी इंग्लिश इसलिए कर रहा हूं क्योंकि दोनों मीडियम के बच्चे होते हैं और थोड़ा सा चाहे कोई कितना भी बड़ा अंग्रेज क्यों ना हो भाई इंडिया में, थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं आपको जरूरत पड़ती है, ये हम भी मानते हैं, और अगर आप वो नहीं हैं तो फिर आप इसको माइंड बिल्कुल ना करें। Which of the following is not correct?
No government servant shall accept with previous sanction of the prescribed authority. कोई सरकारी कर्मचारी सिवाय निर्धारित प्राधिकारी की पूर्वानुमति के बिना के, निम, के निम्नलिखित नहीं करेगा। Sell any immovable property to any foreigner, किसी विदेशी को अचल संपत्ति नहीं बेचेगा। Acquire any immovable property outside India, देश से बाहर कोई अचल संपत्ति अर्जित नहीं करेगा, खरीदेगा नहीं। Dispose of any immovable property outside India, देश से बाहर अचल संपत्ति क्रय विक्रय नहीं करेगा। और एक्वायर एनी मूवेबल प्रॉपर्टी, चल अचल संपत्ति जो वो अर्जित नहीं करेगा। कौन सा सही नहीं है? ये वाला जो है वो सही नहीं है, ये वाला सही नहीं है, बाकी वाले सारे के सारे सही हैं। क्वेश्चन नंबर 109, which is not correct about MACP. निम्नलिखित में से एमएसीपी के बारे में क्या सही नहीं है? The benchmark is good up to the grade pay of R S seven six double zero level twelve in pay matrix. इसमें छिहत्तर सौ ग्रेड पे वेतन मैट्रिक्स में लेवल 12 तक मानक गुड है, ये सही नहीं है, ये आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका 110, इलेक्ट्रॉनिक उल्टी नीलामी के संबंध में निम्न में से कौन सा असत्य है? Which of the following is not correct in relation to electronic reserve auction. क्या असत्य है ये आपको बताना है। Effective competition through existing competitive market is ensured, ठीक है। Processing entity should have detailed description of the subject matter of the procurement, ये भी ठीक है भाई। उसके बाद total value of procurement should not exceed 10 lakh, ये गलत हो जाएगा। आपूर्ति की कुल मूल्य 10 लाख से अधिक नहीं होना चाहिए, ये गलत हो जाएगा। तो इसका मतलब आपका आंसर जो है वो इसमें ये रहेगा, क्योंकि असत्य इसमें पूछा है इसने। क्वेश्चन नंबर 111, निम्न में से किस आदेश पर एक सरकारी कर्मचारी अपील नहीं कर सकता? Against which of the following order a government servant is not permitted to prefer an appeal. निम्नलिखित जो आदेश दिए गए हैं किसके ऊपर एक सरकारी कर्मचारी जो है वो अपील नहीं कर सकता है? किसके ऊपर? ऐसे आदेश पर जो शासित के, शासित के रूप में नहीं है किंतु जो उच्चतर पद पर स्थानापन्न रूप से कार्य करते हुए उसे किसी निम्नतर पद पर परिवर्तित करता है, निलंबन के आदेश पर, किसी शासित में वृद्धि, किसी शास्ति में वृद्धि करने वाले आदेश पर, स्थानांतरण के आदेश पर, ये ठीक है भाई। एन ऑर्डर ऑफ ट्रांसफर, जो ट्रांसफर का ऑर्डर है उसके ऊपर कोई कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी अपील नहीं कर सकता भाई, क्योंकि ट्रांसफर तो बिल्कुल होते रहते हैं, तो इसलिए यहां पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 12, क्या यह सच है कि यदि सरकारी कर्मचारी अपना प्रतिरक्षा का लिखित कथन नहीं दे तो अनुशासनिक अधिकारी, अनुशासनिक अधिकारी यदि चाहे तो सरकारी कर्मचारी के विरुद्ध कदाचार के किसी लांछन की सत्यता की जांच या तो स्वयं करे या इसके लिए किसी जांच अधिकारी की नियुक्ति करे।
Is it true that the disciplinary authority may itself inquire or appoint an inquiry authority if no defence statement is submitted by the charges charged officer in response of the response to the charge sheet? क्या सही है? जांच अधिकारी नियुक्ति कर सकता है किंतु स्वयं जांच नहीं कर सकता? हाँ, नहीं, या फिर अनुशासनिक अधिकारी जांच कर सकता है किंतु जांच अधिकारी नियुक्त नहीं कर सकता। अब देखो भाई, इसमें वन टू थ्री फोर, यह सच है कि यदि सरकारी कर्मचारी अपनी प्रतिरक्षा का लिखित कथन नहीं दे तो अनुशासनिक अधिकारी यदि चाहे तो सरकारी कर्मचारी के विरुद्ध कदाचार के किसी लांछन की स्थिति की जांच या तो स्वयं करे या इसके लिए किसी जांच अधिकारी की नियुक्ति कर सकता है। ठीक है भाई, बी आएगा आंसर, ध्यान रखना ये जॉब लगने के बाद भी। क्वेश्चन नंबर आपका 113, किसी नवनियुक्त सरकारी कर्मचारी हेतु प्रथम आठ वर्षों में छुट्टी यात्रा रियायत की पात्रता क्या है? What is the entitlement of a freshly required government servant during first eight years of service? क्या छुट्टी यात्रा रियायत की पात्रता क्या है, ये आपको बताना है। आठ वर्ष में प्रथम चार अवसरों पर गृह नगर तथा अगले चार अवसरों पर भारत में कहीं भी, चार वर्ष के ब्लॉक में दो अवसरों पर गृह नगर तथा तीसरे चौथे अवसर पर भारत में किसी भी स्थान पर, चार वर्ष के ब्लॉक में तीन अवसरों पर भारत तथा में किसी भी स्थान पर, चौथे अवसर पर गृह नगर, चार वर्ष के ब्लॉक के में तीन अवसर पर गृह नगर और चौथे अवसर पर भारत में कहीं भी। Three concession to home town and four to anywhere in India in a block of four years, ये आपका राइट होगा। क्वेश्चन है आपका 114, in international travel an officer drawing pay in pay matrix 13 and below is entitled to which of the following class by year? वेतन मैट्रिक्स तेरह एवं निम्न पाने वाले अधिकारी के प्रकरण में अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्रा पर किस श्रेणी की पात्रता है? इकोनॉमी श्रेणी पे, इकोनॉमी श्रेणी ईसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 115, which of the following if occur in relation to any of any act of sexual harassment may amount to sexual harassment? निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार कामकाजी महिलाओं के यौन उत्पीड़न का निषेध से संबंध होने पर यौन उत्पीड़न माना जा सकता है? किसको यौन उत्पीड़न माना जा सकता है भाई? रोजगार में अधिमान्य व्यवहार का वचन, रोजगार में अहितकर व्यवहार की धमकी, इसके मौजूदा या भविष्य के रोजगार प्रतिष्ठा के बारे में धमकी, अपमानजनक आचरण जिसके जिसके उसके स्वास्थ्य और सुरक्षा के सभी हैं, तो भाई सभी लग रहे हैं, सभी प्रकार के काम इसमें आ जाएंगे। A B C D, A आपका आंसर आएगा, ऑल ऑफ द अबव, इसका मतलब सभी होना चाहिए था, बट आपका ये आंसर आएगा। Question number 116, which is not true regarding service book? निम्न में से सेवा पुस्तिका के बारे में क्या ठीक नहीं है? सर्विस बुक के बारे में जब इसने कथन कहें कौन सा ठीक नहीं है? यदि खो जाए तो सरकारी कर्मचारी पचास रुपए देने से पुनः प्राप्त कर सकता है, ठीक है भाई। If it is lost a government servant can replace it by repayment of 50, आगे जाकर बढ़ सकते हैं, ऐसा मत सोचना कि 2000 लगभग 20 30 50 साल बाद भी आप सेम देखेंगे। Question number 117, if a penalty of withholding Of the next increment is imposed for a period of 3 years, how many increment will be withheld? यदि 3 वर्ष के लिए अगली वेतन वृद्धि रोकने की शास्ति का आदेश होता है तो कितनी वेतन वृद्धि रुकेगी? 3 साल वाले में भाई कितनी वेतन वृद्धि रुकेगी? ये आपने देखा होगा पैरा ओलंपिक, ओलंपिक वाले मामले में खिलाड़ी के साथ भी ये मामला इस साल भी चर्चा में रहा था। तो कितने साल की रुक जाएगी? 3 साल की। क्वेश्चन नंबर 118, under which of the following circumstances rejection of all bids is not justified? निम्न में से किस परिस्थिति में सभी बोलियां अस्वीकार करना न्याय संगत नहीं है? न्यूनतम 3 बोलियां प्राप्त नहीं हुई हो, minimum 3 acquisition were not received, ये आंसर आ जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 119, which of the following is inadmissible in transfer for short period not exceeding 180 days? 180 दिन या कम अवधि के अल्प अवधि स्थानांतरण पर निम्न में से क्या अनुज्ञेय नहीं है? क्या नहीं है भाई? Actual journey time, fare from headquarter to the station of short period transfer, DA for eight one eighty days, joining time. Joining time is right answer, कार्य ग्रहण की अवधि। क्वेश्चन नंबर 120, medical examination should be done at the time of appointment by. चिकित्सीय परीक्षा नियुक्ति के समय पर इनके द्वारा की जाती है, किसके द्वारा? आंसर देखिए, यह आवश्यक नहीं है यदि नियुक्ति 6 माह से कम समय के लिए, ठीक है। Medical examination is not required if the appointment is not likely to last for 6 months, ये आंसर आ जाएगा फिलहाल तक के लिए। क्वेश्चन नंबर 121, which of the following is not correct? इनमें से क्या सही नहीं है? सही है नहीं, सही नहीं है पूछा है। सरकारी कर्मचारी सेवानिवृत्ति की तिथि को असाधारण अवकाश पर हो सकता नहीं भाई। A government servant can be on EOL on that on that day, बिल्कुल ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 122, with, uh, what is the limit for purchase of good without goods without, uh, inviting quotation as per central finance rule? Central finance rule, देखिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। Which is, uh, what is the limit for purchase of goods, जो सामान खरीद, वस्तुएं खरीदने की जो लिमिट है विदाउट इनवाइटिंग कोटेशन, बिना कोटेशन मंगवाए, as per central rules, central finance rule के अकॉर्डिंग क्या लिमिट हो सकती है वस्तु खरीदने की बिना कोटेशन इनवाइट किए? सामान्य वित्त नियमावली के अनुसार बिना बोलियां आमंत्रित किए वस्तु की खरीद की क्या सीमा हो सकती है या क्या सीमा होती है? आंसर आ जाएगा आपका 25,000 इन इच केस, प्रत्येक मामले में ओनली 25,000। अगर उससे ज्यादा लेना है तो आपको इनवाइट करना पड़ेगा कोटेशन को, बोलियां आमंत्रित करनी ही पड़ेंगी। क्वेश्चन नंबर 123, which of the following is not included in the category 1 of the list of family for payment of gratuity in case no nomination submitted. इनमें कैटेगरी ए की लिस्ट में ग्रेचुटी भुगतान के लिए कौन शामिल नहीं है यदि सरकारी कर्मचारी ने किसी को नामित न किया हो? कौन शामिल नहीं है पूछा है आपने, नहीं कौन शामिल नहीं है? पुत्री होगी, विधवा पुत्री हो जाएगी, पुत्र हो जाएगा यानी बेटा हो जाएगा, तो आपका डॉटर, विडो डॉटर, सन सब आ जाएंगे, फादर पिता नहीं आएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। Question number 124, DA on casual leave while on tour is admissible at the rate for. दौरे के समय आकस्मिक अवकाश के प्रकरण में दैनिक भत्ता निम्न दर पर अनुज्ञेय है, किस दर के ऊपर होगा? 100% नो डीए, 30%, 70%, ऐसी स्थिति में डीए नहीं होगा भाई, दैनिक भत्ता नहीं। बी आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर है आपका 125, for travel by share taxi the entitlement would be actual share limit to. साझा टैक्सी द्वारा यात्रा करने पर वास्तविक व्यय की सीमा के तहत क्या अनुज्ञेय होगा शेयर टैक्सी के समय? Half the mileage otherwise admissible, अनुज्ञा अन्यथा अनुज्ञेय मेल भत्ते का आधा। राइट। 4। क्वेश्चन नंबर 126, which one of the following is not correct about joining में। निम्न में से कार्य ग्रहण काल के बारे में क्या सही नहीं है, क्या ठीक नहीं ये बताना है। Joining time can be combined with leave, ठीक है। Unspent period is credited in EL account, ये भी ठीक है। तो for pre departure formalities for going abroad no transit time is allowed, विदेश जाने हेतु पूर्व प्रस्थान कार्रवाई पूरी करने पर पारगमन समय नहीं मिलता, ये ठीक नहीं है भाई। आंसर आ जाएगा आपका थर्ड। क्वेश्चन नंबर 127, what is the limit up to which a group a government servant can receive gift subject to fulfillment of lay, uh, laid down condition on such occasion as wedding etc when the making of gift is in comfort, uh, conformity with the prevailing social practice without reporting to the government. एक समूह कह के कर्मचारी की यदि नियम शर्तें पूरी होती हैं, शादी जैसे अवसरों पर जबकि उपहार लेना या देना प्रचलित सामाजिक रीति के अनुरूप है, बिना सरकार को बताए उपहार लेने की क्या सीमा, लिमिट पूछा गया है, गिफ्ट की लिमिट पूछा गया, क्योंकि गिफ्ट ये जिसके नाम पे करप्शन चलता है, ये आप सब जानते हैं। 25,000 से ज्यादा आप नहीं ले सकते, ये लिमिट है भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 128, वॉलंटरी रिटायरमेंट यानी VRS is the right of a government servant if the government servant. स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति सरकारी कर्मचारी का अधिकार है यदि अधिकार तो है लेकिन टर्म एंड कंडीशन क्या है? 30 वर्ष की सेवा के उपरांत 3 माह का नोटिस दिया हो। Give a notice of 3 month after, uh, rendering 30 days qualifying service, right. First is right answer. Question number आपका 129, which of the following family member of a government servant is not eligible for LTC? सरकारी कर्मचारी के निम्न में से किस संबंधी के लिए छुट्टी यात्रा रियायत अनुज्ञेय नहीं है? किसको एलटीसी नहीं होगा भाई? Divorce dependent daughter, dependent step father, dependent son age 30 years, dependent child of widow sister. आश्रित तलाकशुदा पत्नी, आश्रित सौतेला पुत्र, पिता, सॉरी पिता, 30 वर्ष का आश्रित पुत्र या आश्रित विधवा बहन का बच्चा, ये नहीं होगा भाई। Dependent child of widow sister, ये नहीं आएगा। तो आंसर आपका फोर्थ आएगा। क्वेश्चन नंबर है आपका 130, retirement gratuity for a government servant who has completed 8 year of service is. एक सरकारी कर्मचारी जिसने 8 वर्ष की सेवा पूरी की है उसे निम्न सेवानिवृत्ति ग्रेचुइटी मिलेगी। कितनी? परिलब्धियों का 12 गुना भाई, twelve, twelve time of emoluments. Question number 131, the constitutional amendment for introduction of GST in India were made fully effective from 12/9/2016. Section 19 of the Amendment Act 2016 allowed the transition period, the switching over to GST required for 5 years, 6 months, 2 years, 1 year. वस्तु भारत में वस्तु और सेवा कर यानी जीएसटी लागू करने हेतु संवैधानिक संशोधन 16/9/2016 को पूर्णतः प्रभावी किया गया था। संशोधन अधिनियम 2016 की धारा 19 के तहत जीएसटी में कर प्रणाली में आने हेतु कितना समय दिया गया था? स्टार्टिंग की बात हो रही है, 1 ईयर का टाइम पीरियड इसके अंदर पहले रखा गया था। क्वेश्चन नंबर 132, क्वेश्चन नंबर 132, सेंट्रल सर्विस यानी medical attendant rules do not apply to. केंद्रीय सेवाएँ चिकित्सा परिचर्या नियम किस पर लागू नहीं होते? किसके ऊपर लागू नहीं होते हैं भाई? सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारी के ऊपर, रिटायर्ड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के। ये आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 133, the performance security in case of contracts for supply of goods can not be furnished in which of the following form. वस्तुओं की आपूर्ति के ठेके के संबंध में निष्पादन प्रतिभूति निम्न में से किस प्रकार नहीं दी जा सकती? कैश के रूप में नहीं भाई, रोकड़े के रूप में नहीं। क्वेश्चन नंबर आपका 134, which of the following is not correct? No government servant shall accept with the previous section of the government. निम्न में से कौन सा सही नहीं है? कोई सरकारी कर्मचारी सिवाय सरकार की पूर्व अनुमति के, क्या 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 ऑप्शन दे रखे हैं? किसी अन्य रोजगार के लिए वचनबद्ध नहीं करेगा, कोई व्यापार या व्यवसाय नहीं करेगा, किसी अन्य रोजगार के लिए बातचीत नहीं करेगा, अवैतनिक सामाजिक कार्य नहीं करेगा। फोर्थ आंसर आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर आपका है 135, CCS pension rules are applicable to one of the following. केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियमावली इनमें से एक पर लागू है, किसके ऊपर लागू है ये आपको बताना है। Daily related rated employee, person paid for contingency, person who were inducted in civil service of the government before एक एक दो हजार चार, क्योंकि एक, एक एक दो हजार चार से पहले के जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनके ऊपर पेंशन नियम, उनसे पहले वाले कर्मचारियों को पेंशन का प्रावधान रखा गया। क्वेश्चन नंबर 136, a serving government servant can act as defence assistant in a maximum of how many cases at a time. कोई सरकारी कर्मचारी जो सेवा में है अधिकतम कितने केसों में प्रतिरक्षा अधिकारी के रूप में काम कर सकता है? कितने केसों में प्रतिरक्षा अधिकारी के रूप में काम कर सकता है? तीन केसों में कर सकता है बस। क्वेश्चन नंबर 137, the NPS is based on the principle of राष्ट्रीय पेंशन सिस्टम निम्न के ऊपर आधारित है। किस चीज के ऊपर आधारित है? The benefit as accrued on the investment as opted by a government servant. सरकारी कर्मचारी ने जो निवेश विकल्प दिया हो उस पर जो लाभ हो, ये आपका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 138, which of the following does not amount to a penalty under rule 11। निम्न में से कौन सी शासित, कौन सी शास्त्री नियम 11 में शामिल नहीं है? क्योंकि ये हिंदी वाले बच्चों को थोड़ा सा समझना पड़ेगा कुछ वर्डों को, आपको इंग्लिश के वर्डों का सहारा बिल्कुल लेना पड़ेगा, इसलिए मैं बार-बार बोलता हूँ। थर्ड आएगा premature retirement under F R fifty six J. F R fifty six J के तहत समय सेवा पूर्व सेवानिवृत्ति। क्वेश्चन नंबर 139, as per general finance rule 2017 a ministry of department should not prepare a list of likely supplies suppliers of non consulting service on the basis of which of the following. सामान्य वित्त नियमावली यानी जो जनरल फाइनेंस रूल 2017 है उसके अनुसार सभी मंत्रालयों अथवा विभागों को गैर परामर्शदात्री सेवाओं के संभावित आपूर्तिकर्ताओं की सूची निम्न में से किस आधार पर नहीं बनानी चाहिए? नो, आपके आंसर नहीं वाला आपको चुनना है। किसके? Yellow page, website, trade journals या eligibility condition formulated by the ministry of department, मंत्रालय द्वारा विभाग द्वारा निश्चित पात्रता शर्त। Fourth question answer. Question number 140, is LTC admissible to a government servant on study leave? क्या सरकारी कर्मचारी को अध्ययन छुट्टी की अवधि में छुट्टी यात्रा रियायत अनुज्ञेय है? क्या है ऐसी स्थिति में? यस, सब्जेक्ट टू कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है, शर्तें अनुज्ञेय होती हैं। सशर्त। क्वेश्चन नंबर 141, which of the following is not admissible, admissible as per transfer TA rules? स्थानांतरण टीए नियमावली के अनुसार निम्न में से कौन सा अनुज्ञेय नहीं है?
कौन सा नहीं है बताइए। देखिए, TA for family member added after the date of transfer, परिवार के उस सदस्य का टीए जो कि स्थानांतरण की नीति के उपरांत जुड़ा हो, ये नहीं है, आंसर आपका ये आएगा। क्वेश्चन नंबर 141 के बाद चलते हैं 142वां question, 142। In case of bids for consultancy service, which of the following is correct if two bid system has been adopted? यदि दो बिड प्रणाली प्रयुक्त की गई है तो परामर्शदात्री सेवाएं हेतु बिड्स के प्रकरण में निम्न में से कौन सा सही है, सही कौन सा ये आपको बताना है। Technical bid should be open first, तकनीकी बिड पहले खोली जानी चाहिए, फोर्थ आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ one forty three, which of the following is not correct about special casual leave? इनमें से क्या विशेष आकस्मिक अवकाश के बारे में क्या सही नहीं है? यह राष्ट्रीय खेलों में भाग लेने के लिए भी मिल सकता है, ठीक है। यह एक वर्ष में 30 दिन तक मिल सकता है, ठीक है। यह अंतर्राष्ट्रीय खेलों के लिए मिल सकता है, ठीक है। यह सांस्कृतिक कार्यों के कार्यक्रमों के लिए नहीं मिल सकता, ये गलत हो जाएगा, मिल सकता है। तो आपका आंसर क्या आना चाहिए? फोर्थ आएगा। क्वेश्चन नंबर 144, which of the following is not defined as good goods as per GFRL? सामान्य जनरल फाइनेंस रूल के अकॉर्डिंग निम्नलिखित में से किसे वस्तु परिभाषित नहीं किया गया है? वस्तु परिभाषित किसको नहीं किया गया है? वाहन होता है वस्तु, इंटेंजिबल प्रोडक्ट यानी होता है इसमें, बुक्स फॉर लाइब्रेरी इसको नहीं माना गया है, पुस्तकालय तो पुस्तकों को नहीं माना गया है, और लाइव स्टॉक पशु वगैरह इसमें आते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका 145, which of the what is the admissible amount for of fare for a non entitled government office official travelling by air in private airline on LTC? किसी अपात्र सरकारी कर्मचारी जो छोटी यात्रा रियायत पर निजी एयरलाइन से यात्रा करता है कि की प्रतिभूति की क्या ग्राह्यता है? आप देखिए कि कहां तक इसको मान सकते हैं। अब इसमें देखिए, इसमें है एलटीसी 80 फेयर्स, छोटी यात्रा रियायत 80 किराया, एक्चुअल एयर फेयर वास्तविक हवाई किराया, नॉट एडमिजिबल अगेन है ही नहीं, restricted to entitled class by rail other than Rajdhani Shatabdi Express, ये आपका आंसर है। क्वेश्चन नंबर 146, A male child of a government servant is allowed to receive medical attendance and retirement and treatment in a recognized women's hospital till the age of। एक सरकारी कर्मचारी का एक पुरुष बच्चा किस आयु तक महिला अस्पताल में परिचर्चा एवं इलाज प्राप्त कर सकता है? किस उम्र तक, किस आयु तक आपसे पूछा गया है, तो आंसर आ जाएगा आपका 6 इयर्स यानी 6 साल तक। क्वेश्चन नंबर है 147, which is not correct about grant of increment? निम्न में से क्या वार्षिक वेतन वृद्धि के लिए सही नहीं है? क्या सही नहीं है? यदि यह रोकी जाती है तो इसका अवधि निर्धारण करना आवश्यक है। यदि यह समय पूर्ण होने पर स्वतः दी जाती है, यह समय पूर्ण होने पर अधिकार रूप से प्राप्त होती है। सी आंसर होगा, it should be drawn as a matter of right. Question number 148, Which of the following is not a permissible way of filling in of return of a person having income chargeable of salary to salary? वेतन भोगी कर्मचारी निम्न में से किस प्रकार अपनी आय का विवरणी नहीं भर सकते हैं? कैसे, कैसे में? कागजी रिटर्न सीपीसी को भेज करके, furnishing paper returning of to CPC of income tax. Question number 149, an employee in receipt of a salary of 20,000, uh, and allowance of 10,000 has been granted enter, uh, entertainment allowance of 6,000 per month. Uh, what amount will be exempt from income tax under entertainment allowance? एक सरकारी कर्मचारी जिसका वेतन 20,000 प्रति माह तथा मासिक भत्ते 10,000 प्रति माह की 6,000 प्रति माह का मनोरंजन भत्ता प्रदान किया गया है, इस भत्ते में से कितना आयकर से मुक्त हो जाएगा? इसमें से 4,000 के आसपास जो है वो मुक्त होगा। क्वेश्चन नंबर 150, A government servant is 24 hours a government servant, which of the following best explain it? एक सरकारी कर्मचारी 24 घंटे सरकारी कर्मचारी, इनमें से कौन सा कथन जो है, कौन सा कथन उत्तम है, ये आपको देखना है। सरकार उसे कहीं ऐसे पद पर नहीं रख सकती जहां उस पर उसका वेतन सरकार द्वारा नियंत्रित संस्था द्वारा देय होता है। यह गलत धारणा है। वास्तव में सरकारी कर्मचारी का संपूर्ण समय सरकार के अधीन है। Concept is misinterpreted. In actual whole time of the government servant is at the disposal of government. ये आपका, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ये था आपका 150वां क्वेश्चन पे। अच्छा, दोबारा फिर वही बात है कि ऑल ओवर इंडिया में हमारा स्टडी मटेरियल पहुंचाया जाता है। Eight double four seven four one zero one zero eight पर कॉल करके व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। दूसरी चीज, चाहे कोई भी एग्जाम आपका क्यों ना हो, चाहे केवीएस का एग्जाम हो, चाहे आपका सीटेट का एग्जाम हो, चाहे आपका एनवीएस का एग्जाम हो, चाहे दिल्ली के अंदर प्रिंसिपल में यूपीएससी वाला एग्जाम आपका हो, चाहे आपका ईएमआरएस का एग्जाम हो, चाहे आपका सीटेट, दूसरे जितने भी टीचिंग एग्जाम है सबके लिए मटेरियल अवेलेबल होता है और लेवल भी सारे हम प्रोवाइड करवाते हैं। चाहे आपका पीआरटी है, चाहे आपका टीजीटी है, चाहे आपका पीजीटी लेवल है, चाहे आपका प्रिंसिपल है, चाहे आपका वाइस प्रिंसिपल है, हर प्रकार के लेवल के लिए कंटेंट आपको उपलब्ध करवाया जाता है। आज के लिए इतना ही था। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस।